दुनिया के सबसे अमीर लोगे लिस्ट में दूसरे नमबर पर आने वाले highly successful इंसान इलॉन मस्क इतने successful क्यों है है यह तो सबको पता है लेकिन क्यों है और वो भी एकदम सही तरी कैसे नहीं पता है लोगों को कि वो क्यों है जो हाली में दुनिया के पहले सबसे अमीर बन गए थे अब वो जेफ बेजोस से एक दो बिलियन डॉलर पीछे चले गए यह आगे पीछे तो चलता रहता है मैं पैसा दिखा कर इलॉन मस्क को बड़ा नहीं दिखाना चाता वो जो कर रहा है न वो जो है वो दुनिया के सबसे अमीर बनने से कई उपर है क्यों इलॉन मस्क ऐसे है कि जब कोई ट्वीटर पर ट्वीट करता है कि इलॉन मस्क अब दुनिया के सबसे अमीर आदमी है तो ट्वीटर पर इलॉन मस्क खुद रिस्पॉंस करते है उस tweet का कि कितनी अनोखी बात है जो भी एक काम पर लगते है फिर से आज मैं आपको Elon Musk के बारे में कुछ ऐसी research बताने वाला हूँ जो आपको नहीं पता जो आपने कहीं नहीं देखी होगी जो Elon Musk को दुनिया से काफी अलग बनाती है पहला है highly competitive Elon Musk इतने जबा competitive है वो अपना competition किसी के साथ में करना चाहते ही नहीं वो हर बार अपने hard work से अपने competition से आगे ही जना चाहते है एक बार Ashley Wands नाम के आउथर ने अपनी बुक में Elon Musk Tesla SpaceX and Quest for a Fantastic Future इस बुक के लिए आउथर ने Elon Musk की first wife Justin Wilson का interview लिया तब Justin ने बताया कि जब college में साथ में थे तब Justin के 97 grade आये थे और Elon Musk के 98 आये थे लेकिन Elon Musk को उसमें भी competition लगा उनके number ज़्यादा आने के बाद में भी वो professor से कहते है कि number रिचेक कर लो क्या पता और ज़्यादा आयो मेरे उन्होंने teacher को convince किया कि मेरी rechecking करो हो सकता है कि मेरी hundred आयो इसको कहते है competition से आगे जाने का लालाच ये competition end हो चुका है अब तो मैं first हो उसके बाद में भी सोचना कि और क्या better कर सकता हूँ मैं और ये जो चीज होती न ये चीज एक नएक दिन निसान को successful बना ही देती है अगर उसके लिए ढंग से मैनत की गई हो फिर आता है determination अपने birthday के दिन तो आदमी कितना में busy हो वो अपने celebration के लिए time निकाल ही देता है लेकिन Elon Musk कोई celebration करता ही नहीं है वो अपने काम को लेकर ना इतने घजब के serious है कि क्या birthday है क्या normal day है, क्या celebration है वो भूल जाते है ये सब celebration वगएरा उनको पता ही नहीं है उस इंसान ने तो अपनी success को अपना celebration बनाया हुआ है जिस rocket उड़ा सही गया वो उनके लिए सबसे बड़ा celebration है Elon Musk अपनी factory में रात को काम करते-करते अपनी desk के नीचे या pass में पड़े कोच पर ही सो जाते है ऐसा नहीं है कि नीन दाय तो factory में ही सो गए वो इसलिए ऐसा करते है ताकि factory में चाक कर factory में चल रही robotics machine को देख सके और machine अगर रुख जाये तो वो उसकी वज़े ढून सके उसको फिर से ready कर सके उन्होंने अपने 47th birthday में 24 hours 24 गंड़े लगातर काम करके celebrate करा कुछ लोग celebration के लिए वेट कर रहे थे फैक्टरी में लेकिन उस दिन 24 गंड़े काम करा रहे और free नहीं हुआ है फिर यह बात short term deadline की अगर कोई काम है जिसको अगर आप करने बैठे हो तो 6 मिने लगते है और आपसे कहा जाए कि उसको करना है 2 महीने में तो कितनी हद पार हो जाएगी कि वही 2 महीने में पॉसिवेल ही नहीं है Elon Musk भी हर चीज में ऐसी हद पार करते है वो हद पार करने वाले जिद्धी इंसान है जैसा कि मैंने पहले बताया कि 2018 में उनकी Tesla कार की High Demand की वज़े से shortage आई माल कम बढ़ रहा था अब production बढ़ाने में भी उन्होंने हद पार कर दिया उन्होंने 3 महीने में पुरा कर दिया 2018 के जुलाई अगस्ट सेप्टेंबर महीने में सिर्फ 3 महीने में उन्होंने 50,000 कार का production कर दिया जो कि एक तरह से impossible है कुछ लोगों के लिए फिरातीया बाद self education की क्या आपको बता है Tesla company अपने employees को बिना degree के भी काम पर रखती है अगर वो उस काबिल हो Elon Musk ने एक interview में बताया कि आपको सीखने के लिए school पर depend होने के ज़रूद नहीं है school सिर्फ आपको 1% सिखाती है 99% जो काम की चीज़े वो आपको खोद से सीखना होता है नवेद फारूक जो Queens University Kingston में Elon Musk के roommate रह चुके है उन्होंना Elon Musk के बारे में बताया कि हर बार college में exam के बाद में Elon Musk और बाकी के batchment अपने answers और grade compare कर रहे थे तब देखा कि Elon Musk के marks और answer बाकी assurance से कई ज़्यादा बैतर थे और Elon Musk के marks उन से compare किये जो उस college के सबसे ज़्यादा number लाने वाले assurance थे Elon Musk उन सबसे कई ज़्यादा बैतर जानते थे 2017 में जब बच्चे cycle चलाना भी नहीं जानते उन्होंने spacex में rocket science को लेकर भी कोई education नहीं करी उन्होंने rocket science भी aerothermodynamics of gas turbine and rocket propulsion जैसे किताबें पढ़कर खुद से rocket science सीख ली वो चीज़ सीख ली जिसको हम बूलते हैं कि rocket science थोड़ी है rocket science मतलब सबसे tough मानी जाती है उसको खुद से सीखना बहुत बड़ी बात है अब आता है quick decision हर बड़े और successful इंसान में फटाफट से decision लेने की capability होती है हर इंसान में अगर है तो Elon Musk में तो वो कूड़ के भरी होगी एक बार Tesla factory में machine tool खराब होगी है था जो सिर्फ France में बनता है लेकिन Elon Musk ने उसे order नहीं किया कि वो बाद में आये का इतने दिन लगेगे आने में बलकि private jet निकाला अपना और France चलेगे उसको लेने के लिए और same day उसको लेकर आगे ताकि काम disturb ना हो ताकि production में कोई कमी ना हो देरी ना हो अगर ये बात भी आपको normal लगे तो ऐसे बहुत किस्से है जिस पर कभी पहली फुरसत में Elon Musk के quick decision के उपर मैं वीडियो बनूँगा अलग से कभी चलो एक और किस्सा सुनो 2006 में Falcon 1 rocket के time US government ने Elon को Falcon 1 की launching को delay करने के लिए किया किसको आप बाद में launch करो क्योंकि उस time American Air Force का Titan 4 rocket launch होना था तो उसकी वज़े से delay हो रहा था Elon Musk को अपने Falcon 1 में delay नहीं चाहते थे वो नहीं चाहते थे कि मैं बाद में उसको launch करो उन्होंने जल्दी से किसी ऐसी जगह का पता करा जो rocket launch करने के लिए इतम सही हो और Pacific Island पर जाकरके permission लेकरके US Government के Titan 4 से पहले खुद ने rocket अपना launch कर दिया You can't का मतलब इनको पता नहीं था उन्होंने बहुत कुछ सीखा बहुत कुछ जाना लेकिन उन्होंने You can't का मतलब जाना ही नहीं अगर कोई उनको बोले कि Elon Musk तुम यह नहीं कर सकते तो वो बोलते है कि यह कैसी बात है यह भी कोई वाक्य होता है क्योंकि बहुत से लोगों ने बोला कि तुम Internet Bank नहीं कोल सकते उन्होंने PayPal बना दिया बहुत से लोगों ने बोला कि अमेरिका में अब कोई नई कार नहीं आ सकती इतने बड़ी-बड़ी कंपनिया है जो 100 साल से 70-80 साल से टिकी हुई है 2003 में आई है टेसला और आज इसका यह लेवल है मतलब 100 साल लगे है 17 साल लगे है कई बड़ी-बड़ी कार कंपनिस को कि लोग उनको अच्छे से यूज करना शुलू करे लोगों का विश्वास बढ़ जा है उस कंपनी पे और टेसला अभी आई है यह सब कंपनी 100 साल पुरानी है तो लोगों ने कहा कि आप कोई न्यू कार नहीं चलेगी और इलोन मस्क ने तब भी खोल दी और चला दी SpaceX बना दिया यह सब किस से जानकर तो लगता है कि Elon Musk को सच में can't का मतलब नहीं पता Customer satisfaction की बात करते हैं आप हिल जाओगे कि यार क्या आदमी है यह क्या आपको पता है Tesla कार जब अपने charging station पर fully charge होने ही वाली होती है तब कार ओना के पास में notification आता है और चार्ज होने पर भी notification आता है notification के बाद अगर गाड़ी को unplugged नहीं करते है तो एक मिनट का 0.4 डॉलर चार्ज किया जाता है यह new policy कैसे आई बैटरी चार्ज होने के बाद भी कार को आ रखते है और unplugged नहीं करते है तो 0.4 डॉलर का चार्ज क्यों लगाया जाता है यह new policy कब आई सुनो यह policy 2016 में आई जब एक customer ने अपनी frustration में tweet किया था ट्वीटर पे एक बार लॉइक में मूर नाम के customer ने meeting के लिए Silicon Valley जा रहे थे बड़ा आदमी था कोई उसने San Carlos में अपने Tesla रोकी जहां charging station था जहां already काफी गाड़िया पड़ी थी वो पुरी तरह से charge हो चुकी थी लेकिन फिर भी माँ पड़ी थी उनके car के और अनप्लग करी नी रहे वो कहीं चलेगे गमने के लिए car को रख कर गे अपनी car को एक तरह से माँ पे पार कर दी क्या आएगे बाद में कभी लेने तो लॉय क्ले मूर मीटिंग के लिए लेट हो रहे थे अपनी frustration में गुस्से में उन्हों ने tweet करा ये किस्सा कुछ मिनट के अंदर उस tweet का Elon Musk ने खुद ने अपने official Twitter account से reply दिया तो 6 दिन में अपनी company की policy बदल दी उन्हों ने सोचो एक normal tweet को इतना serious ले ले रहे है वो तो कितने serious होगे किसी चीज को करने के लिए 6 दिन में policy बदल दी कि अब कोई भी बंदा अगर गाड़ी रखेगा इतनी देर तक अगर आप भी Elon Musk की तरह जिंदगी में कुछ ना कुछ सिखना चाते हो तो बुक्स से अच्छा मादियम और कोई नहीं हो सकता दुनिया कितने ही डिजिर्ल हो जाए कितने ही वीडियो वगरा बंदे लग जाए लेकिन बुक्स से अब जो सिख सकते हो वो आप कही से नहीं सिख सकते हो क्योंकि बुक्स में डिटेयर में बात किरी जाती है अब